हे सूत पुत्र तुम हार गए पर ये तुम्हारी हार नहीं हारे हो तुम नियती से जिसका कोई आधार में नाचीर मिला तुमको जन्नी का सबने तुम्हारा तिरिसकार किया जाती तुछा से लड़कर तुमने अरजुन पर प्रहार किया इस तब्द वहाँ जब हैरान थे कौशल भूमी में बाइड़ो परेशान थी देख सूत पुत्र के कौशल को द्रोणा चारभीस के सलक्ष भूर पशुआ हूँ रण कौशल वहीं पे रोक दिया सब ने इसका विरोश किया दुरियोधन को आखों ही आखों में शकुनी ने संपित किया मैं अंग प्रदेश का राजकुमान इसको घोशित करता हूँ लड़ सके ये अरजुन से इस बात को स्योजित करता हूँ नादंद हुआ हाहा कार हुआ मित्रता का उस रोज व्यापार गुआ दुरियोधन के एक निर्ने से करड़ के जीवन का नतंभाल। दुरुपत के आमंत्रल पर तभी वीरों का अवाहन को आखों सुवेंबर सभा में घंड को देख पक्सपातियों का चहरा है राजी। चलाया बाण प्रत्यरिचा पर मतस्की आख में आख देख मैं कदापी सूत पुत्र से रिवान नहीं करपती ही। चाहें जो भी हो जाए मैं बिन व्याही मरपती। धनुष वहीं पर छोड़ दिया, मुक्सिल लिया ना प्रश्टि किया। वासुदेव के सामने ही महाभारत की पथन खटनाने कारण दे। माता की आखों में अश्रोदेक करन बोला मत्रोमा। कवच कुंडल तो दान में दे दिया चार पुत्रों का दान भी ले लोमा। लेकिन अर्जुन के समक्ष युद्ध मैं पूरे बल से लडूंगा। थेश चारों को धनुष के समक्ष कुछ ना कपूंगा। वासुदेव का सुदर्शन भी मुझे रोक ना पाएगा। सरवशेश धनुर्दर कौन है इसका उत्तर में देखे रहे। हे पर्शुराम तुम कैसे राम शाप में सब कुछ भूल गए। शापित करके तुमने उसको दिया धनुष और वान अजे। ब्रह्म्हास्त की विव्द्याहू अर्चुन ने साथा वार आजे। हे गेश वपार्त के सारती तुम अडिक रहे जुके ने। ना छोला हाथ सियोधन का धर्म के खातिर तुम भुके ने। निश्चलचल से महारा तुमने शुत्र विहीन परवार किया। उस महावली महारती ने पुरुचे तुमेट जाए।